आज बताऊंगी कि सिर्फ दो से तीन दिन में ही आप अपने Active Acne और पिंपल को किस तरह से ख़त्म कर सकते हैं। अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel. अगर आपके चेहरे पे बहुत ज़्यादा acne और पिंपल्स हो गए हैं और वो ख़त्म नहीं हो रहे हैं तो इस वीडियो में मैं आप लोगों के साथ एक बेहतरीन होम रेमेडी शेयर कर रही हूँ, जिससे सिर्फ वन वीक में ही आपके acne और पिंपल्स को कम्प्लीटली ख़त्म कर देता है और सिर्फ दो से तीन दिन के यूजेस में ही ये आपके acne की रेडनेस और इन्फ्लामेशन को ख़त्म कर देता है। इसके अलावा अगर आपको acne और पिंपल्स नहीं हैं, सिर्फ मार्क्स और स्पॉट्स हैं आपके चेहरे पे, तो उसमें भी आप इसको अप्लाई कर सकते हैं, क्योंकि ये रेमेडी आपके स्पॉट्स और मार्क्स को ख़त्म करने के लिए भी बेस्ट है। सो ये एक ट्राइड एंड टेस्टेड रेमेडी है, इसको मैंने ऑलरेडी यूज़ कर लिया है और मुझे बहुत अच्छा रिजल्ट मिला है। सो I thought कि मुझे आप लोगों के साथ इसको शेयर करना चाहिए। आप देख सकते हैं कि ये बस थोड़ा सा बचा है और ये ख़त्म होने वाला है। तो आप सब जिसको जिसको acne और पिंपल्स बहुत ज़्यादा होते हैं, इस रेमेडी को बना के ज़रूर यूज़ करें। सबसे पहले आपको लेना है aloe vera gel. Aloe vera gel में ऐसी प्रॉपर्टीज़ होती है जो कि आपके acne के बैक्टीरिया को ख़त्म करता है, आपके acne में जो ईचिंग होती है उसको ये ट्रीट करता है, आपके acne को हील करता है, सूद करता है। यहाँ पे आपको लेना है तकरीबन दो चम्मच aloe vera gel. Next ingredient है नीम पाउडर। नीम हमारे acne और पिंपल्स को ट्रीट करने के लिए एक बेस्ट इंग्रेडिएंट है। नीम में ऐसी प्रॉपर्टीज़ होती है जो कि हमारे acne के बैक्टीरिया को मारता है, हमारे acne को कंट्रोल करता है। और इसको अगर आप अलग अलग रेमेडीज़ में रेगुलरली यूज़ करते हैं अपने फेस पे, तो ये आपके acne को कंट्रोल करने के साथ साथ आपकी जो acne होने के बाद मार्क्स और स्पॉट्स रह जाते हैं उसको भी ये हील करता रहता है। तो यहाँ पे आपको लेना है वन फोर टी स्पून नीम पाउडर। नेक्स्ट इंग्रेडिएंट है कस्तूरी हल्दी। यहाँ पे आपको इस रेमेडी को बनाने के लिए अच्छी क्वालिटी की हल्दी यूज़ करना है, किचन वाली हल्दी को आपको यूज़ नहीं करना है, ठीक है। हल्दी इतना पोटेंट और इतना पावरफुल इंग्रेडिएंट होता है कि अगर सिर्फ हल्दी को आप पानी में पेस्ट बना के अपने acne पर लगाते हैं ना, तो ये ओवरनाइट में आपके acne के इन्फ्लामेशन और रेडनेस स्वेलिंग को कम्प्लीटली ख़त्म कर देता है और यही इंग्रेडिएंट है जो आपके acne के रेडनेस को ख़त्म करेगा। तो यहाँ पर आपको लेना है हाफ टेबल स्पून कस्तूरी हल्दी। और हमारा लास्ट इंग्रेडिएंट है tea tree essential oil. Tea tree oil हमारे acne और पिंपल्स के लिए एक मेडिसिन है। ये हमारे acne और पिंपल्स को बहुत अच्छे से ट्रीट करता है, acne के बैक्टीरिया को किल करता है, acne को कंट्रोल करता है। अगर आपकी acne प्रोन स्किन है, आपको हमेशा बहुत ज़्यादा acne पिंपल्स का इशू रहता है, तो आपको टी ट्री ऑयल ज़रूर यूज़ करना चाहिए अपने अलग अलग स्किन केयर प्रोडक्ट्स में। आप इसको अपने टोनर में मिक्स कर सकते हैं, अपने मॉइस्चराइज़र में मिक्स करके इसको एवरीडे यूज़ कर सकते हैं। इससे ये आपके acne को बहुत अच्छे से कंट्रोल में रखेगा और आपके acne को ये बहुत फास्टली रिमूव करता है। तो यहाँ पे आपको टू टू थ्री ड्रॉप्स डालना है टी ट्री ऑयल। इस क्रीम को आपको दिन में दो से तीन बार अप्लाई करना है। रात को सोने से पहले आपको फेस वॉश करना है, गंदे फेस में अप्लाई नहीं करना है। फेस वॉश करने के बाद इस क्रीम को आपको अपने acne के ऊपर अप्लाई करना है और ओवरनाइट के लिए छोड़ देना है। अगर आप दिन में घर पे रहते हैं तो आपको इसको अगेन फेस वॉश करना है।
और इसको अप्लाई करना है और जब ये सूख जाए तो प्लेन पानी से फेस वॉश कर लेना है, ठीक है। इसको जब भी आप फेस वॉश करेंगे तो हर बार इसको आपको फेस वॉश से ही वॉश नहीं करना है, प्लेन पानी से भी वॉश कर सकते हैं। अगर acne के अलावा आपके चेहरे पे बहुत ज़्यादा स्पॉट्स और मार्क्स हैं तो आप इस क्रीम को अपने स्पॉट्स और मार्क्स पे भी अप्लाई करेंगे, क्योंकि ये आपके स्पॉट्स को, मार्क्स को, डार्क स्पॉट्स को बहुत अच्छे से रिमूव करता है। इस क्रीम को आपको तब तक यूज़ करना है जब तक आपको बहुत अच्छा रिजल्ट ना मिल जाए। अगर आपके थोड़े बहुत पिंपल्स हैं तो आपको वन वीक में ही अच्छा रिजल्ट मिलेगा, लेकिन अगर आपके बहुत ज़्यादा पिंपल्स हैं, बहुत टाइम से हैं, तो फिर आपको इसको तब तक यूज़ करना है जब तक आपके पिंपल्स ख़त्म ना हो जाएं। अच्छा, इस रेमेडी को अप्लाई करने के साथ साथ जितनी भी स्वीट्स आइटम है, जितनी भी मीठी चीज़ है, ऑयली फ्राइड फूड है, आपको उसको बिल्कुल अवॉइड करना है। पानी बहुत अच्छे से पीना है। अगर आप इस क्रीम को, इस रेमेडी को अप्लाई करने के साथ साथ ये सारी चीज़ भी करते हैं तो आपके acne बहुत जल्दी ख़त्म हो जाते हैं। एटलीस्ट जब तक आपके acne ख़त्म नहीं होते हैं आपको ये सारी चीज़ नहीं खानी, क्योंकि ये सारी चीज़ जो है आपके acne को और ज़्यादा बढ़ाता है और आपके पिंपल्स और ज़्यादा आते हैं। तो जब तक आपके पिंपल्स ख़त्म ना हो जाएं ये सारी चीज़ आपको नहीं खाना है। पानी बहुत अच्छे से पीना है और इस क्रीम को ज़रूर से अप्लाई करना है। वन वीक के बाद I am sure बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा। तो वापस आके अपना फीडबैक मेरे साथ शेयर करें ताकि बाकियों को भी पता चले कि ये क्रीम एक्चुअली में acne और पिंपल्स को ट्रीट करता है। I hope कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा, आप लोगों के लिए हेल्पफुल होगा, यूज़फुल होगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर ज़रूर करें और चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि मेरी न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन आपको टाइम पे मिले। सो आज के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे एक नई रेमेडी के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।